Hello friends, welcome back to our channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको सूट के चाक में अंडरग्राउंड पाइपिंग लगाना बताएंगे। तो देखिए, ये हमारे चाक हैं, यहाँ पर हम आपको अंडरग्राउंड पाइपिंग लगाना बताएंगे। और हमारी इस वीडियो को देखने के बाद में हर कोई, चाहे वो परफेक्ट हो और चाहे वो Beginners हो, काफ़ी आसानी से पाइपिंग लगाना सीख सकते हैं। तो पाइपिंग लगाने के लिए दोस्तों हमने यहाँ पर अपने सिंपल सूट को फिटिंग वाली सिलाई लगाकर कंप्लीट कर लिया है। बस नीचे की तरफ हमने अपना दामन और चाक फोल्ड नहीं किए हैं। इसी तरीके से दोस्तों आपको भी नहीं करने हैं। इसके बाद दोस्तों आपको ले लेनी होगी एक डोरी वाली पाइपिंग। ये आपको मार्केट में बनी बनाई रेडीमेड भी मिल जाएगी या फिर आप इसे खुद भी बना सकते हैं। दोस्तों अगर आपको बनानी नहीं आती है तो हमारा एक शो है जिसका नाम है छोटी मगर मोटी बातें, आप उसे फॉलो कर लीजिए, वहाँ पर आप ये बनाना काफ़ी आसानी से सीख जाएंगे। तो अब हम आपको बताते हैं इसके बाद आपको क्या करना है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने सूट को उल्टा कर लेना है और उल्टा करने के बाद में इस तरीके से बिछा लेना है जैसे कि हमने बिछाया हुआ है। इसके बाद देखिए साइड में हमने डेढ़ इंच का मार्जिन तुरपाई में फोल्ड करने के लिए छोड़ा हुआ है। जब आप कटिंग करते हैं तो इसी तरीके से आपको भी छोड़ना रहता है। इसके बाद हम क्या करेंगे, ऊपर वाले पल्ले को इस तरीके से एक तरफ कर देंगे और देखिए नीचे वाले पल्ले का सीधा भाग हमारे ऊपर की तरफ आ गया है। अब हम इस पे अपनी मार्किंग करेंगे। तो मार्किंग अंडरग्राउंड पाइपिंग करने के लिए आपको सीधी तरफ ही करनी होती है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले अपने नीचे की तरफ से डेढ़ इंच पर मार्जिन वाला निशान लगा देंगे। तो ये हमने अपना निशान लगा दिया है और जहाँ तक हमारी फिटिंग वाली सिलाई है, इस फिटिंग वाली सिलाई से डेढ़ इंच वाले मार्जिन वाले निशान को सीधा कर देंगे। तो ये हमने अपने निशान को सीधा कर दिया है। इसके बाद हम अपने दूसरे वाले पल्ले को, जो ऊपर वाला पल्ला है, इसके ऊपर इस तरीके से बिछाएंगे फिर से, और बिछाने के बाद में इस तरीके से हल्का हल्का हाथ मारेंगे जिससे कि हमारा जो निशान है वो दूसरे वाले पल्ले पर भी ठीक तरीके से आ जाए। देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारा जो निशान है वो दूसरी तरफ छप गया है। अब हम अपने इस निशान को थोड़ा डार्क कर लेते हैं। तो ये हमने अपने निशान को डार्क कर लिया है। इसके बाद चलिए मशीन पर हम आपको बताते हैं पाइपिंग इसमें हम कैसे लगाएंगे। तो दोस्तों पाइपिंग लगाने के लिए हम अब क्या करेंगे, अपने ऊपर वाले पल्ले को इस तरीके से हटाएंगे और हटाने के बाद में देखिए ये हमारे नीचे वाले पल्ले का सीधा भाग ऊपर की तरफ है और हमारी ये मार्किंग है। इस मार्किंग के ऊपर हम अपनी पाइपिंग को यहाँ पर इस तरीके से सेट करेंगे, मतलब कि मार्जिन वाला हिस्सा हमारा मार्जिन की तरफ बाहर की तरफ रहेगा और गोल वाली जो हमारी पाइपिंग है ये हमारे चाक वाले निशान पर इस तरीके से सेट होगी। और सेट करने के बाद में हम पाइपिंग के बराबर बराबर एक कच्ची सिलाई लगाकर इसको अटैच कर देंगे। और दोस्तों कुछ लोग क्या करते हैं, इस तरीके से क्वार्टर इंच का मार्जिन फोल्ड किया और फोल्ड करने के बाद में इस तरीके से यहाँ पर इसको रखकर सिलाई मारकर अटैच कर देते हैं। तो थोड़ा ये कठिन होता है, लेकिन हम आपको इससे भी ज़्यादा आसान तरीका बता रहे हैं।
दोस्तों पाइपिंग लगाने के लिए आपको ज़रूरत होगी सिंगल बूट की। ये आपको मार्केट में काफ़ी आसानी से मिल जाएगा। ये दो तरीके का होता है, मतलब कि लेफ़्ट साइड का और राइट साइड का, दोनों में से आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पर जहाँ तक हमारी फिटिंग की सिलाई लगाई लगी हुई है वहाँ तक हमारी सिलाई आ चुकी है। और आपको क्या करना है, इस सिलाई से एक इंच ऊपर की तरफ को आपको अपनी पाइपिंग को अटैच कर देना है। ये हमने एक इंच तक अटैच कर दिया है। इसके बाद हम यहाँ से अपनी जो एक्स्ट्रा पाइपिंग है इसको कट कर लेंगे। और कट करने के बाद में अब हम क्या करेंगे दोस्तों, पहले क्वार्टर इंच का कपड़ा फोल्ड करेंगे इस तरीके से। पहले धागा काट देते हैं इस तरीके से, क्वार्टर इंच का मार्जिन फोल्ड करेंगे और उसके बाद फिर एक और फोल्ड करेंगे अपनी पाइपिंग को दिखाते हुए, देखिए इस तरीके से, और बराबर में हम सिलाई लगाएंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पर सेम कलर का धागा लगा लेते हैं। तो दोस्तों हमने अपनी मशीन में सेम कलर का धागा चढ़ा लिया है। इसके बाद हम इसे फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद में अब हम जो सिलाई मारेंगे वो अपने कपड़े की इस वाली किनारी पर सिलाई लगाएंगे इस तरीके से। देखिए हम दिखाते हैं, ये देखिए यहाँ पर हम अपनी सिलाई लगा रहे हैं, मतलब कि पाइपिंग को बचाते हुए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारी जो पाइपिंग है वो इस तरीके से अटैच हो चुकी है। इसके बाद क्या करना है आपको, आपको इस तरीके से ये अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है और फोल्ड करने के बाद में यहाँ पर एक कच्ची सिलाई लगा लेनी है। इसके बाद आप यहाँ पर आसानी से तुरपाई कर सकते हैं। तो देखिए हमारी जो पाइपिंग है यहाँ पर इस तरीके से अंडरग्राउंड आ चुकी है। अब हम क्या करेंगे, सेम इसी तरीके से दूसरी साइड पर भी पाइपिंग को लगा लेंगे। तो अब हम अपनी पाइपिंग को इस तरीके से यहाँ पर फिर से सेट करेंगे, मार्जिन इधर की तरफ और पाइपिंग अंदर की तरफ। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारी दूसरी साइड पर भी पाइपिंग जो है फिनिशिंग के साथ लग गई है। इसके बाद हम इस पर एक पूरी कच्ची सिलाई लगाना आपको बताते हैं किस तरीके से लगाएंगे। तो कच्ची सिलाई लगाने के लिए दोस्तों आपको करना होगा ये, ये जो मार्जिन है इसको इस तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद में ऊपर से आप कच्ची सिलाई लगाना शुरू कर दें। ध्यान रहे आपकी पाइपिंग बिल्कुल एकदम क्लियर आनी चाहिए इसी तरीके से जैसे हमने लगाई है।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारी चाक वाली जो पाइपिंग है बहुत ही फिनिशिंग के साथ आ गई है। तो जिस तरीके से हमने अपनी इस वाले चाक पर पाइपिंग लगाई है, उसी सेम तरीके से दूसरी वाली साइड पर भी हम अपनी पाइपिंग को कंप्लीट कर लेंगे और उसके बाद नीचे के जो हमारे पल्ले हैं इनको भी हम फोल्ड करके नॉर्मल तैयार कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने अपने दोनों तरफ चाक पे पाइपिंग लगा ली है और पाइपिंग लगाने के बाद में हमारे सूट का जो लुक है बहुत ही खूबसूरत आ गया है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको हमारा आज का ये पाइपिंग लगाने का तरीका पसंद आया होगा और अगर पसंद आया तो हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें और लाइक करें। दोस्तों आपका लाइक करना ही हमारी मेहनत का फल होता है। और दोस्तों साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के आइकन को क्लिक जरूर कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। दोस्तों अगर किसी कारण नोटिफिकेशन नहीं मिल पाती है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, क्योंकि आप हमें फेसबुक पर और इंस्टाग्राम पर Rup Fashion point के नाम से फॉलो कर सकते हैं। वहां पर हम आपके लिए बहुत ही अच्छे अच्छे डिज़ाइन के फ़ोटो डालते रहते हैं। वहां से आप अपने लिए कोई भी अच्छा सा डिज़ाइन चूज़ कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ खास लेकर आपके लिए। तब तक के लिए thank you for watching.